Post matric से रिलेटेड पांच महत्वपूर्ण जानकारियां लेकर आए हैं आपके साथ। अगर आप इस जानकारी को जानते हैं तो उम्मीद करते हैं आपका ऑलमोस्ट जितने भी प्रॉब्लम है post matric scholarship से रिलेटेड एकेडमिक ईयर तेईस चौबीस के लिए वो सॉर्ट आउट यानी कि सॉल्व हो जाएगा। तो अगर आप चाहते हैं इस पांच महत्वपूर्ण जानकारियों को जानने के लिए इस Video को अंत तक देखिएगा। Video को देख रहे हैं Video को लाइक कर दीजिए और चैनल पर पहली बार आए हैं और चाहते हैं आपको इस तरह का अपडेट इससे आगे मिलते रहे तो चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इस तरह के अपडेट पाने के लिए। सबसे पहला जो है वो अपडेट है ये कि अगर आप फॉर्म फाइनल सबमिट की अंतिम तिथि कब तक रखी गई है, ये सब लोग का क्वेश्चन आ रहा है कि फॉर्म का जो फाइनल सबमिट का अंतिम तिथि है वो क्या है। दूसरा यह अपडेट है कि बैंक रिजेक्ट ठीक कब तक हो जाएगा, अगर मान लीजिए किसी तरह का बैंक रिजेक्ट कर दिया गया है तो वो ठीक कब तक होगा और कैसे करना होगा। साथ में तीसरा ये था कि फॉर्म में एडिटिंग कैसे करें, अगर हम सबमिट कर चुके हैं तो फॉर्म में एडिटिंग कैसे कर पाएंगे। चौथा है कि इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन पेंडिंग है या फिर उसका जो पेंडिंग है वो वेरिफिकेशन कब से शुरू होगा, सबका क्वेश्चन था। और पांचवा था कि रजिस्ट्रेशन में रजिस्ट्रेशन करते समय गलती हो चुका था, उसको सुधार कैसे करें, यानी कि रजिस्ट्रेशन एडिटिंग कैसे करें, उसके विषय में संपूर्ण जानकारियां आपको देने वाले हैं। तो कुल ये पांच अपडेट है, इस पांच अपडेट के विषय में संपूर्ण जो है बार एक एक करके सबकी आपको जानकारी प्रोवाइड करेंगे। लेकिन आप चाहते हैं इसका संपूर्ण जानकारी आपको हमारे माध्यम से मिले, चैनल को Subscribe कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा इस तरह की अपडेट पाने के लिए। सबसे पहले बात करते हैं कि फॉर्म फाइनल सबमिट करने की जो अंतिम तिथि है वो क्या रखी गई है, तो पहले आइए उस पर डिस्कस करते हैं। चैप्टर पॉइंट नंबर वन है, आपको मैं बता दूं कि जिसका जो पोस्ट मैट्रिक एकेडमिक ईयर तेईस चौबीस का जो अंतिम तिथि था रजिस्ट्रेशन का वो तीस नौ दो हज़ार तेईस रखा गया था। लेकिन इसके इस डेट के बाद भी लोग रजिस्ट्रेशन कर पा रहे थे, लेकिन बहुत ऐसे छात्र छात्राएं हैं जिन्होंने रजिस्ट्रेशन अभी तक नहीं कर पाया है। साथ में बहुत ऐसे हैं जिन्होंने कि फाइनल सबमिट भी कर दिया, तो बहुत ऐसे हैं कि सबमिट भी नहीं कर पाए, रजिस्ट्रेशन तो कर लिए हैं लेकिन सबमिट नहीं कर पाए हैं। हम आपको बताने वाले हैं इस Video में कि आप फॉर्म जो है अगर आप रजिस्ट्रेशन कर लिए हैं तो उसका फॉर्म को सबमिट कब तक कर पाएंगे। याद रहे यहाँ जो डेट दिया गया है सबको लगता है कि डेट खत्म हो गया, लेकिन आप जान लीजिए ये जो डेट है ये डेट है सिर्फ रजिस्ट्रेशन करने का, यानी कि इस डेट के अंदर आपको रजिस्ट्रेशन करना था। तो अगर आपने रजिस्ट्रेशन कर लिया है तो फॉर्म को आप सबमिट कर सकते हैं। लेकिन बहुत लोग का ये भी कहना है कि जो है अपलोड नहीं हो रहा डॉक्यूमेंट, तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ एरर आ रहा है। मैं बता दूं आपको कि अंतिम तिथि का जो है रजिस्ट्रेशन का अंतिम तिथि खत्म हुए आज पंद्रह दिन हो गए हैं, लेकिन उसी बीच एक अपडेट निकल कर आया यहाँ पे, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, जहाँ क्लियरली बता रहा है कि इसको लेकर शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के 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 पाठक ने गहरी चिंता व्यक्त की, कहा जरूरत पड़े तो आवेदन की तिथि विस्तार किया जा सकता है। यानी कुल मिला के ये कि इसकी जो आवेदन की तिथि है वो बढ़ेगा। तो अगर आपने अभी तक फाइनल सबमिट नहीं कर पाया है तो टेंशन नहीं लें, क्योंकि आपको जब रजिस्ट्रेशन का डेट बढ़ेगा तो स्वाभाविक है कि इसका जो फाइनल सबमिट का डेट है वो ऑटोमेटिक बढ़ेगा उससे पंद्रह दिन। यानी कुल मिला के ये है कि रजिस्ट्रेशन का डेट जैसे कि मान लीजिए तीस नौ दो हज़ार तेईस रखा गया था, उसके बाद भी लोग फाइनल सबमिट आसानी पूर्वक कर सकते हैं।
क्योंकि यहाँ पे फाइनल सबमिट के बारे में कोई ऐसी अपडेट नहीं है कि इसका डेट रखा गया है। तो अगर आप फाइनल सबमिट नहीं कर पाए थे तो आप टेंशन नहीं लें, आप फाइनल सबमिट कर सकते हैं। हाँ, अभी सर्वर का इशू है क्योंकि सब लोग लगे हुए हैं इसको सबमिट करने में, बहुत लोग लगे हुए हैं रजिस्ट्रेशन को रजिस्ट्रेशन करने में, तो बहुत लोग ये लगे हुए हैं कि मेरा आवेदन सुधार कैसे होगा, यानी सब छात्र छात्राएं सब लगे हुए हैं कि मेरा जल्द से जल्द अपना अपना प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर लें, लेकिन नहीं हो पा रहा है। तो टेंशन नहीं लें, जिस तरह का अभी आपको अपडेट हम दिखाए, उम्मीद है आप 99% उम्मीद है कि इसका डेट बढ़ेगा। अब बात करते हैं कि बैंक रिजेक्ट हो चुका है तो ठीक कब तक होगा। बहुत लोग का ये क्वेश्चन आ रहा था, सही है, हम आपको दिखाते हैं यहाँ पे कि आखिर ये क्या प्रॉब्लम है। मान लीजिए कि आपका जो है यहाँ पे जैसे कि आप इस पे लॉगिन करते हैं तो आपको देखने को मिल, मान लीजिए मैं लॉगिन कर ले रहा हूँ आपके सामने। हालांकि अगर आपको लॉगिन करना है तो सिंपली कुछ नहीं करना है, आप जो है हमारे website rock star education dot I N पे आइएगा तो आप जो है जैसे लिखिए rock star education dot I N, तो इस पर आके आप जो है क्लिक कीजिए, ये साइट खुल जाएगा इस प्रकार से। यहाँ पे दे रखा है post matric S C S T के लिए और ये है बी सी बी सी के लिए, जो भी है इस पर क्लिक कर कर आप इस लॉगिन पेज पर आ जाएंगे। यहाँ से आप लॉगिन कर सकते हैं। जैसे मैंने लॉगिन करके आपको डेमो दिखा देता हूँ क्या है सच्चाई। जैसे मैंने लॉगिन किया यहाँ पे और मैं आपको दिखाता हूँ, ये मैंने लॉगिन किया और इस पर करने के बाद आपके सामने डैशबोर्ड खुलेगा। डैशबोर्ड खुलने के बाद ये जो है यहाँ पे देखिए certificate and bank account verification dashboard है, इस पर क्लिक करना है। जब इस पर आप क्लिक करते हैं तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके वेरिफिकेशन है वो देख लेंगे। तो बहुत लोगों का जो है बैंक आधार सीडिंग वाला जो है ये ऑप्शन, ये जो है रिजेक्ट बता रहा है। तो ये अगर रिजेक्ट हो चुका है और आपने बैंक जाके और आप अपना आधार सीडिंग भी करवा लिए हैं और फिर भी आपका रिजेक्ट ही दिखा रहा है, तो उसका दो ऑप्शन है। पहला, या तो आप इंतजार कर लीजिए क्योंकि अभी वेरिफिकेशन चलेगा जब तो ऑटोमेटिक इसको सुधार कर दिया जाएगा पोस्ट, पोस्ट मैट्रिक के तुरंत तरफ से। अदरवाइज अगर आपको लगता है कि मुझे करना है खुद से, तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा एक बैंक अकाउंट डिटेल का, बैंक डिटेल्स का, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने आपका बैंक डिटेल आ जाएगा कुछ इस प्रकार से। जो आपने बैंक, बैंक से आधार को सीडिंग कराया होगा या फिर पहले वाला ही खाता करवा दिया जो आपने पहले डाला था, उसको यहाँ पे फिर से डाल के आप जो है इसको अपडेट कर लेंगे। लेकिन आपको अपडेट करने का यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। अब सब लोगों को अभी अपडेट करने का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, लेकिन वेट जिनको मिलेगा वो अपडेट कर सकते हैं, अन्यथा जिन्होंने जो है आधार सीडिंग करा लिया है उनका स्टेटस में जो है अभी तक जो है वेरिफिकेशन के लिए वही शो कर रहा है कि रिजेक्टेड ही दिखा रहा है और वहाँ पे अप्रूव नहीं मिल रहा है, तो आपको कम से कम टाइम देना पड़ेगा क्योंकि बिना वेट किए हुए आपको वो अप्रूवल यानी कि जो है अप्रूव नहीं करेगा आधार सीडिंग वाले में। तो जिन लोगों का बैंक रिजेक्ट हो चुका है वो थोड़ा सा वेट कर लें, अगर आपने आधार सीडिंग करा लिया है तो थोड़ा सा इंतजार करें। अब तीसरा नंबर क्वेश्चन था कि फॉर्म में मैंने जो है फॉर्म भर दिया है और फॉर्म में कुछ तरह का गलती हो चुका है, उसको एडिटिंग कैसे करें। सिंपली आप अपने डैशबोर्ड पर लॉगिन होइएगा। लॉगिन होने के लिए एक चीज़ आपको और हम बता दें कि अगर आपका बैंक रिजेक्ट हो चुका है तो सबसे पहले आप पता कीजिए कि आपने अगर आधार सीडिंग करा लिया है तो पहले आप जांच कर लें कि आपका आधार सीडिंग जो है हुआ या नहीं हुआ है। उसको जांच करने के लिए गूगल पर आना होगा, सिंपली लिखना होगा ये Rockstar dot education dot I N इस वेबसाइट पे आइएगा। सबसे जो पहला वाला बॉक्स इस पर क्लिक कीजिएगा। जब इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये वाला डैशबोर्ड खुलकर आ जाएगा। नीचे स्क्रॉल करेंगे, जब आएंगे नीचे तो यहाँ पे सबसे देखिए दे रखा है bank Aadhaar seeding status. Simply इस क्लिक पे क्लिक करेंगे। जब क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना आधार नंबर डालना है। यहाँ पे ओटीपी कैप्चा डाल के ओटीपी पे क्लिक करेंगे, सेंड ओटीपी पे, तो लॉगिन करके देख लेंगे कि आपका कौन बैंक से जो है आधार कार्ड लिंक हो चुका है, यानी सीडिंग हो चुका है। उस स्तर से आप पता कर पाएंगे। अब बात करते हैं यहाँ पे तीसरा कि फॉर्म में किसी भी तरह का मिस्टेक हो चुका है, गलती, उसको एडिट कैसे करें। तो जिस भी चीज़ से मिस्टेक होगा उसको आप देखिए, एक ऑप्शन तो यहाँ मिलता है अपलोड इंस्टीट्यूट डॉक्यूमेंट। अगर आपका किसी भी तरह का दिक्कत होगा तो यहाँ पे शो कर, जैसे कि ये अप्रूव हो चुका है तो डिटेल हो चुका है, इस पर कर सकते हैं। अन्यथा अगर आपका पर्सनल डिटेल में कुछ गड़बड़ी है तो यहाँ पे दे रखता है, आपको मिलेगा देखने को अपडेट पर्सनल डिटेल्स। सिंपल इस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने डैशबोर्ड खुलकर आ जाएगा। यहाँ से आप जो है जैसे कि अपना नाम चेंज नहीं कर सकते हैं, अपना जेंडर चेंज नहीं कर सकते, साथ में अगर पिता के नाम में कुछ दिक्कत है, माता के नाम में दिक्कत है, कास्ट में कोई दिक्कत है, अगर आपकी कैटेगरी में कोई दिक्कत है, डेट ऑफ बर्थ में दिक्कत है, रिलीजन में दिक्कत है, या फिर आपके जो है यहाँ पे एड्रेस वगैरह मोबाइल नंबर में कोई दिक्कत है, तो आप उसको यहाँ से अपडेट कर सकते हैं। तो एक ऑप्शन आपको यहाँ से मिल जाता है अपडेट करने का। अब रही बात यहाँ से आता है कि अगर आपको इस सब का दिक्कत था, फॉर्म सबमिट करने के बाद भी आप इसको एडिट कर सकते हैं, तो ये रहा। अब रही बात की जो है इंस्टीट्यूट वेरिफिकेशन पेंडिंग कब शुरू होगा, जैसे कि ये पेंडिंग बता रहा है, जैसे देखिए एकेडमिक ईयर ये बाईस तेईस का है तो ये देखिए यहाँ पे पेंडिंग बता रहा है, लेकिन ये जो है बाईस तेईस वाला यहाँ अप्रूव हो चुका है और तेईस चौबीस का पेंडिंग बता रहा है। तो आप टेंशन नहीं लें। इसके लिए आप सबसे पहले अपने स्कूल कॉलेज में जाके अपना अगर आपने फाइनल सबमिट कर दिया है तो पहले जाके आप अपना डॉक्यूमेंट हार्ड कॉपी जमा करें, यानी जैसे कि आपका जातीय निवास, आपका फीस स्ट्रक्चर, बोनाफाइड, जो भी चीज़ें होते हैं जो इस फॉर्म में लगता है, और साथ में इसका फाइनल सबमिट भी जो वो जाके जमा करें। अपने नोडल ऑफिसर से जाके मिला और उनको, उनको रिक्वेस्ट करें कि सर मेरा अप्रूव कर दीजिए। अगर वो फिर भी नहीं कर पा रहे तो थोड़ा सा समय दीजिए, क्योंकि आपको पता ही है कि सर्वर का इशू है। जिस तरह से आपको यहाँ से, क्योंकि वो भी जो है लॉगिन करके ही अप्रूव करते हैं, ऐसा नहीं है कि वो ऑफलाइन अप्रूव करते हैं, ऐसा नहीं है, उनको भी पोर्टल पे लॉगिन करना पड़ता है, उसके बाद ही वो अप्रूवल करते हैं। तो अगर पेंडिंग बता रहा है तो आपका ही नहीं सबका बता रहा होगा। अगर वेरी अप्रूवल शुरू होगा सबका, किसी का भी अगर देख लीजिएगा होना शुरू हो चुका है तो आपका भी अप्रूव हो जाएगा, और जैसे ही अप्रूव होगा तो आपको इस तरह से ग्रीन देखने को मिलेगा अप्रूव्ड का, तो इस तरह से हो जाएगा। और लास्ट है कि रजिस्ट्रेशन एडिटिंग कैसे करें। तो रजिस्ट्रेशन अपडेट करने के लिए सबसे पहला बात क्या है देख लीजिए, यहाँ पे देखने को मिलता है आपको अपडेट पर्सनल डिटेल, सेम इसी में ही है, फॉर्म एडिटिंग और साथ में रजिस्ट्रेशन एडिटिंग का जो ऑप्शन आपको यहीं से मिलता है। जो भी चीज़ यहाँ पे देखने को मिलता है आपको इसको यहाँ से आके अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन वाले में कुछ जो चीज़ है ये सब चीज़ आप अपडेट कर सकते हैं। अदरवाइज आपको किसी भी तरह का दिक्कत है आप मुझे कमेंट कीजिएगा, हम आपको कोशिश करते हैं अच्छे से अच्छी अपडेट देने का। आपको कोई भी तरह का डाउट अभी भी रह गया, सस्पेंस रह गया, आप मुझे कमेंट कीजिएगा, मैं कोशिश करूंगा कि आपको अपडेट इस अपने स्तर से बताने का। अदरवाइज आपको चाहते हैं आपको जो है बेहतर अपडेट मिले हमारे माध्यम से तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लेकिन हमने इस वीडियो में पांच महत्वपूर्ण टॉपिक को क्लियर कर दिया कि अगर आप फॉर्म सबमिट, फाइनल सबमिट का अंतिम तिथि क्या है, साथ में बैंक रिजेक्ट ठीक कब तक होगा, फॉर्म में रेटिंग कैसे करें, इंस्टीट्यूट लेवल वेरिफिकेशन कब शुरू होगा और रजिस्टर एडिटिंग कैसे करें। अगर जैसा मैंने बताया है, अगर आपने इस चीज़ों को फॉलो किया तो उम्मीद था आपका जो है जितने भी डाउट्स हैं या फिर जितने भी आपकी समस्याएं हैं वो क्लियर हो जाएगा। उम्मीद करते हैं आपको हमारा यह वीडियो सही लगा होगा। इस तरह के अपडेट पाने के लिए बने रहिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।